Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान पटवार भर्ती परीक्षा के लिए राजस्थान इतिहास की क्लास शुरू की गई थी, जिसमें अपनी सत्रह क्लासें हैं वो कंप्लीट हो चुकी है। बीकानेर का इतिहास अपना उसमें चल रहा था, ठीक है, एक क्लास बीकानेर इतिहास की हो चुकी थी। आज दोस्तों अपन रायसिंह, पृथ्वीराज राठौड़ और कर्ण सिंह, ये तीन शासक आज अपन इसमें पढ़ेंगे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को प्रेस करना, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास।
पांचवा नंबर का शासक है रायसिंह, ठीक है। अब ये रायसिंह कौन है? तो देखो जैतसी, राव जैतसी का बेटा था कौन? कल्याणमल, जो कहाँ पर चला जाता है? शेर शाह सूरी के पास में चला जाता है। जैतसी की हत्या है वो मालदेव कर देता है युद्ध में, ठीक है। और कल्याणमल का बेटा बनता है रायसिंह, ठीक है। तो ये कल्याणमल का बेटा है रायसिंह। अब देखो आगे, अकबर व जहांगीर के समय का मनसबदार था। तो दोस्तों अकबर के समय चार हजार का और जहांगीर के समय पाँच हजार का मनसबदार था। कौन? तो रायसिंह, ठीक है, याद रखना इस चीज को। देखो 1577 में अकबर ने इसे इक्यावन परगने इनाम में दिए थे, ठीक है। रायसिंह को इनाम के रूप में अकबर ने इक्यावन परगने दिए थे, ठीक है, याद रखना। अब देखो दोस्तों खुसरो के विद्रोह, यानी कि खुसरो कौन था? तो जहांगीर का बेटा था, ठीक है। खुसरो के विद्रोह के समय जहांगीर ने रायसिंह को आगरा, यानी कि जो उस समय राजधानी थी, की जिम्मेदारी सौंपी थी। यानी कि जहांगीर का बेटा था खुसरो, उसके विद्रोह, उसने विद्रोह कर दिया था, ठीक है। तो विद्रोह के समय दोस्तों रायसिंह को आगरा की जिम्मेदारी सौंपी थी, क्योंकि उस समय आगरा थी वो राजधानी थी मुगल की, ठीक है। अब आगे देखो, बीकानेर में जूनागढ़ किले का निर्माण रायसिंह ने करवाया था, ठीक है। बीकानेर में जो जूनागढ़ का किला है, ठीक है, उस किले का जो निर्माण है वो दोस्तों किसने करवाया था? तो वो करवाया था रायसिंह ने, ठीक है। याद रखना इस चीज को, क्योंकि कई बार ये प्रश्न परीक्षा में पूछा जा चुका है, ठीक है। अब आगे देखो, इस किले का जो निर्माण है वो दोस्तों अगर देखा जाए तो इस किले का जो निर्माण है वो पंद्रह सौ नवासी से चौरानवे के दौरान करमचंद की देखरेख में हुआ था, ठीक है। तो दोस्तों इस किले का जो निर्माण है वो लगभग इस किले का निर्माण है वो छह साल तक चला था।
ठीक है। और इस किले का जो निर्माण है वो कर्मचंद की देखरेख में हुआ था, ठीक है। और दोस्तों इसमें एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ कि 1570 में जब नागौर दरबार लगा था, ठीक है, तो दोस्तों अकबर के नागौर दरबार में कल्याणमल के साथ जाता है कौन? रायसिंह, ठीक है। और अकबर यहीं से अपने साथ उसे आगरा ले जाता है, ठीक है। और 1572 में अकबर ने इसे जोधपुर का प्रशासक नियुक्त करता है और महाराजा की उपाधि देता है। मुगलों की तरफ से दोस्तों रायसिंह है वो गुजरात, काबुल और कंधार के अभियान पर भी जाता है, ठीक है। ये आपको इसमें याद रखना है। देखो बीकानेर के जूनागढ़ में सूरजपोल के पास रायसिंह प्रशस्ति लगी हुई है, ठीक है। और इस राय रायसिंह प्रशस्ति है, इसकी रचना जैता नामक जैन मुनि ने की थी। नाम याद रखना, जैता, ठीक है। जैता नामक जैन मुनि ने लिखी थी दोस्तों ये प्रशस्ति। कौन सी? तो रायसिंह प्रशस्ति कहाँ पर लगी हुई है? तो बीकानेर के जूनागढ़ किले में सूरजपोल के पास में लगी हुई है ये, ठीक है। ये भी आपको इसमें याद रखना है। देखो रायसिंह की पुस्तकें, तो रायसिंह की जो पुस्तकें हैं वो कौन-कौन सी है? तो देखो रायसिंह महोत्सव, ज्योतिष रत्नमाला, ठीक है, रायसिंह की पुस्तकें हैं रायसिंह महोत्सव, ज्योतिष रत्नमाला, ये रायसिंह की पुस्तकें हैं, ठीक है। अब देखो रायसिंह के दरबारी विद्वान, तो रायसिंह के दरबारी विद्वान हैं वो कौन-कौन से थे और उनकी पुस्तक क्या थी वो भी मैं आपको इसमें बता रहा हूँ, ठीक है। तो देखो एक तो जयता जिसने रायसिंह प्रशस्ति लिखी थी और ये जूनागढ़ किले में सूरजपोल के पास में लगी हुई है, ठीक है। जयता है ये जैन मुनि थे। एक थे दोस्तों जयसोम, ठीक है, और जयसोम है ये रायसिंह के दरबार में था जिसने एक पुस्तक लिखी थी, कौन सी? तो दोस्तों कर्मचंद वंशोत्कीर्तम काव्यम, ये पुस्तक लिखी थी दोस्तों, और इसने कर्मचंद पर पुस्तक लिखी थी। कौन? जयसोम, ठीक है। सॉरी, देखो इसमें रायसिंह के दरबारी विद्वान कौन थे? तो एक तो था जयता और दूसरा था जयसोम। और जयसोम ने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था कर्मचंद वंशोत्कीर्तक कीर्तन काव्यम, ठीक है। तो ये पुस्तक लिखी थी दोस्तों, याद रखना इस पुस्तक का नाम, ठीक है। अब आगे देखो, मुंशी देवी प्रसाद ने राय सिंह को राजपुताने का कर्ण कहा है, ठीक है। मुंशी देवी प्रसाद ने दोस्तों राय सिंह को राजपुताने का कर्ण कहा है, ठीक है। तो देखो राजपुताने का कर्ण तो किसको कहा? रायसिंह को। तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि देखो यहाँ पर रा आ रहा है रायसिंह के अंदर और राजपुताने में भी रा आ रहा है, तो आपको याद रखना है रा से रा, रायसिंह राजपुताने का कर्ण, ठीक है। और एक और है कलयुग का कर्ण, ठीक है, तो कलयुग का कर्ण तो कौन है? लूणकर्ण, ठीक है। वो भी इसमें आपको याद रखना है, दोनों में से एक भी परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है। अब आगे देखो, अब दोस्तों इसमें एक चीज और मैं आपको बता देता हूं कि पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में सिरोही के राजा सुल्तान देवड़ा को दतरानी के युद्ध में हराया था। दतरानी का युद्ध में दोस्तों महाराणा प्रताप का भाई जगमाल भी मुगल सेना की तरफ से लड़ा था, ठीक है। तो ये इसमें युद्ध में हराया था सुल्तान देवड़ा को, ठीक है। किसने? तो ये लड़ा था रायसिंह, ठीक है। तो रायसिंह हराता है किसको? तो दोस्तों वो हराता है किसको? सुल्तान देवड़ा को, ठीक है। अब देखो आगे, पृथ्वीराज राठौड़ जिसको किस नाम से जानते हैं? तो डिंगल का होरेस के नाम से जानते हैं पृथ्वीराज राठौड़ को। यह रायसिंह का छोटा भाई था, यह रायसिंह का छोटा भाई था और अकबर का दरबारी लेखक था, ठीक है। यह रा, यह रायसिंह का तो छोटा भाई था और अकबर का दरबारी लेखक था, ठीक है। ये भी आपको इसमें याद रखना है। अकबर का दरबारी लेखक कौन था? पृथ्वीराज राठौड़। और रायसिंह का छोटा भाई कौन था? तो पृथ्वीराज राठौड़। अब देखो अकबर ने इसे गागरोन का किला दिया था, ठीक है। अकबर ने इसे गागरोन का किला दिया था। और देखो इनकी पुस्तकें, यानी कि पृथ्वीराज राठौड़ की जो पुस्तकें हैं वो कौन-कौन सी है? तो देखो वेली कृष्ण रुक्मणी री, वेली कृष्ण रुक्मणी री यह पुस्तक है, ये डिंगल भाषा में लिखी हुई है, ठीक है, डिंगल भाषा में लिखी हुई है। यह उच्च राजस्थानी में लिखी गई है, यानी कि डिंगल भाषा में लिखी गई है। देखो डिंगल और पिंगल दो होते हैं। डिंगल है ये पश्चिमी भाग में लिखी हुई है और पिंगल ये पूर्वी भाग में लिखी हुई है। तो डिंगल पश्चिमी और पिंगल पूर्वी भाषा में लिखी गई है, ठीक है। दोस्तों ये वेली कृष्ण रुक्मणी री है, इसे दुस्साहाडा याद नाम रखना दोस्तों, दुर्सा हाडा, आडा, ठीक है। तो दोस्तों दुरसा आडा ने इसे पांचवा वेद और उन्नीसवां पुराण कहा है, ठीक है। किसको? वेली कृष्ण रुक्मणी री, जो इसकी रचना है पृथ्वीराज राठौड़ की, इस पुस्तक के बारे में कहा है दुरसा आडा ने कि ये पांचवा वेद, वेद चार होते हैं, तो पांचवें वेद और उन्नीसवां पुराण कहा है। पुराण कितने होते हैं? अठारह, और वेद कितने होते हैं? चार, ठीक है। तो पांचवा वेद और उन्नीसवां पुराण कहा है किसने? दुस्सा आडा ने। किस लिए? तो ये पुस्तक के बारे में कहा है वेली कृष्ण रुक्मणी री, ठीक है। एक चीज और है दोस्तों, इसमें colonel James Tod, colonel James Tod ने दोस्तों इस रचना को दस सहस्त्र घोड़ों का बल बताया है, दस सहस्त्र घोड़ों का बल बताया है। तो अब आगे देखो, दुस्सा आडा ने इस पुस्तक को पांचवा वेद और उन्नीसवां पुराण बताया है। हिंदू धर्म में चार वेद और अठारह पुराण हैं, ठीक है। कर्नल जेम्स टोड ने इस पुस्तक में दस हजार घोड़ों का बल बताया है, ठीक है। और एल पी टेक्सीटोरी जो इटली के हैं, ठीक है, तो एल पी टेक्सीटोरी ने क्या बताया है कि पृथ्वीराज को डिंगल का होरेस कहा है। तो पृथ्वीराज को क्या कहा है? डिंगल का होरेस कहा है, ठीक है। कन्हैयालाल सेठिया ने दोस्तों क्या कहा है? तो दोस्तों कन्हैयालाल सेठिया की पुस्तक है पाथल और पीथल। तो देखो पाथल का मतलब होता है महाराणा प्रताप और पीथल का मतलब होता है पृथ्वीराज राठौड़, ठीक है, याद रखना। पाथल का मतलब है महाराणा प्रताप और पृथ्वी राज को कहा है दोस्तों पीथल। कन्हैयालाल सेठिया की पुस्तक है पाथल और पीथल, ठीक है। समझ में आ गया पाथल किसको कहते हैं, पीथल किसको कहते हैं। अब शासक बनता है दोस्तों कर्ण सिंह, ठीक है। तो आप सभी ने देखा होगा कि अटक अभियान के दौरान दोस्तों इन्हें जय जालंधर बादशाह की उपाधि दी गई थी, ठीक है। यानी कई कर्ण सिंह को कौन सी उपाधि दी गई थी? तो जय जालंधर बादशाह, ठीक है। जैसे परीक्षा में प्रश्न पूछ ले कि जालंधर बादशाह की उपाधि किसे दी गई थी, तो कर्ण सिंह को दी गई थी दोस्तों, ठीक है। तो इनकी उपाधि थी दोस्तों जालंधर बादशाह, ठीक है। और आप सभी को पता होगा मैंने आपको मतीरे की राड़ एक युद्ध बताया था, ठीक है। और हालांकि वो मतीरे की राड़ नाम से प्रसिद्ध हुआ, लेकिन एक गांव था जाखनिया गांव, उस गांव के ऊपर ये लड़ाई हुई थी अमर सिंह राठौड़ और कर्ण सिंह के मध्य दोस्तों यह लड़ाई हुई थी, ठीक है। और इसमें विजय हुई थी अमर सिंह राठौड़ की, ठीक है। अब देखो इन्हीं के समय है वो अमर सिंह राठौड़ से मतीरे की राड़ नामक युद्ध हुआ था, आप सभी को पता है। और जांगल प्रदेश, तो दोस्तों जांगल प्रदेश है वो बीकानेर में, बीकानेर को कहा जाता था जांगल प्रदेश, क्योंकि महाभारत काल में बीकानेर को जांगल प्रदेश कहा जाता था, ठीक है। देखो अब आगे, कर्ण सिंह ने अन्य कुछ साहित्यकारों से मिलके दोस्तों साहित्य कल्पद्रुम, साहित्य कल्पद्रुम नामक दोस्तों एक पुस्तक की रचना की थी, ठीक है, याद रखना। और इनके पास में दोस्तों एक गंगाधर मैथिल नाम का एक विद्वान रहता था, ठीक है, दरबारी था, जिसने दोस्तों दो पुस्तक लिखी है, एक कर्णभूषण और एक काव्य डाकिनी, ठीक है, डाकिनी है, काव्य डाकिनी। तो ये पुस्तक लिखी थी दोस्तों किसने, गंगाधर मैथिल ने। तो ये आज की क्लास है अपनी यहीं समाप्त होती है। कल अपन पढ़ेंगे दोस्तों अनूप सिंह, सूरज सिंह, रत्न सिंह, ठीक है। तो एक दो दिन में अपना ये भी कंप्लीट हो जाएगा बीकानेर का। फिर आगे देखेंगे चौहान स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। जय हिंद, जय भारत।